एक सच्ची घटना। आज की कहानी में जानिए कैसे एक ऑटो ड्राइवर का सामना हुआ था एक चुड़ैल और उसकी बेटी से। नमस्कार, आप देख रहे हैं aahat ek anhoni ki आपके दोस्त कश्यप के साथ। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि आपको हमारी सारी वीडियोस समय पर मिलती रहे। एक दिन मैं सिविल हॉस्पिटल से घर लौट रहा था। मुझे काफ़ी देर हो गई थी वापस घर जाने में। दरअसल मैं सिविल हॉस्पिटल में ही हाउस कीपिंग का काम करता हूँ। ये बात उस वक्त की है जब पहली बार लॉकडाउन से लोगों को रियायत मिली थी। मैं हॉस्पिटल से बाहर निकलकर मेन रोड पर पहुंचा था। वहां अमूमन ऑटो मिल ही जाती है। आज भी ऐसा ही था। मुझे वहां एक ऑटो खड़ी मिल गई थी। ऑटो में बैठकर उन ऑटो वाले चाचा से बात कर रहा था। तब बातों बातों में मैंने पूछा कि चाचा, रात बिरात ऑटो चलाते हो, क्या कभी भूत पिशाच से सामना हुआ है? तब उन चाचा ने कहा, ऐसे तो 25 साल हो गए हैं बेटा ऑटो चलाते चलाते, लेकिन ज़िंदगी में एक बार डर ज़रूर लगा था। तब मैंने उनसे पूछा कि ऐसा क्या हो गया था चाचा कि आपको डर लग गया था? चाचा ने कहा कि उस दिन भी एक औरत अपनी छोटी बच्ची के साथ रात के समय मिली और कहा कि इस जगह ले चलो। मैंने बताए हुए पते पर जाने के लिए ऑटो चला दी, लेकिन पूरे रास्ते में उस दिन पता नहीं क्यों अंदर से डर रहा था। कोई अनजान भय था मेरे अंदर। जब मैं उनके बताए हुए पते पर पहुंचा तो वो माँ बेटी उतर कर जाने लगे। तो मैंने कहा, अरे बहन जी किराया? तब बच्ची तो दौड़कर आगे चली गई, लेकिन माँ ने पीछे मुड़कर मेरी ओर देखा और आगे बढ़ गई। उसकी देखने की अदा इतनी ज़्यादा डरावनी थी कि मैं वहीं से रिक्शा मोड़कर जाने लगा। मेरी उसके पीछे जाने की हिम्मत ही नहीं हुई। तभी एक लंबा सा आदमी वहाँ पर पहुँचा जो दूर से मुझे हाथ दिखा रहा था। उसने मुझे आकर के पैसे दिए और जाने लगा। मैंने उससे पूछ लिया कि भाई साहब क्या हुआ, बहन जी की तबीयत ठीक नहीं है क्या? तब उस आदमी ने कहा कि पहले ठीक नहीं थी, माँ बेटी दोनों बीमार थे, लेकिन अब उन्हें कोई बीमारी नहीं होगी। मैं कुछ समझ तो नहीं पाया, लेकिन वहीं से ऑटो लेकर के निकल आया। अभी मैं नाके पर पहुंचा ही था कि मैंने देखा कि वहां दो ऑटो वाले और खड़े थे, जिनसे मेरी बातचीत चली।
उस बातचीत में पता चला कि वो छोटी बच्ची जब बीमार थी तो उसकी माँ ने उसे बचाने की बहुत कोशिश की थी, लेकिन बचा नहीं पाई थी। माँ बाप दोनों हार गए और बच्ची मर गई थी। बच्ची के मरने का गम इतना ज़्यादा था कि उसकी माँ भी उस अस्पताल में ही भर्ती होकर मर गई थी। तब से ये कई बार ऐसे ही दिख जाया करती है। अब इनसे बच के रहना। इतना कहकर चाचा ने कहानी ख़त्म की। आज की कहानी में बस इतना ही। अगर आपको कहानी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ में कमेंट बॉक्स में अपनी राय अवश्य दें। आपसे मुलाकात होगी अगली कहानी में। तब तक बाय एंड टेक केयर।